हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Gopal study studio में। दोस्तों, लास्ट कुछ वीडियो में मैंने आपको बताया था कि ATC में किस तरीके का फंक्शनिंग होता है, कैसे वो काम करती है, बट आज मैं आपको बताऊँगा कि इंटरनली ऑटोमेटिक टूल चेंजर, जहाँ पे भी ऑटोमेटिक टूल चेंज हमें कराना होता है, चाहे वो वीएमसी हो, एचएमसी हो, तो उसमें किस तरीके की फंक्शनिंग होती है। तो आ, आप इस वीडियो को देख के समझ जाएँगे कि कहाँ पे किस तरीके का ड्वेल टाइम होता है, किस तरीके से रोटेशन होता है ATC में 360 डिग्री का। तो वीडियो को जरूर देखिएगा, पूरा देखिएगा, ताकि आप पूरा कॉन्सेप्ट समझ सकें कि किस तरीके का फंक्शनिंग ATC में होता है। दोस्तों यहाँ पे मैं दिखाने वाला हूँ आपको 502 A502 gear box. ये हमारे यहाँ वीएमसी में यूज हो रहा है, जो बीएफडब्ल्यू की वीएमसी मशीन है। तो दोस्तों यहाँ पे मैं सबसे पहले आपको दिखाता हूँ, इस तरीके से मोटर इसको ड्राइव करती है, जो कि वॉर्म शाफ्ट है। वॉर्म शाफ्ट यहाँ पे वॉर्म व्हील से अटैच हुआ है, जहाँ पे आप बेयरिंग ऊपर देख रहे होंगे, ये टेपर रोलर बेयरिंग है जो कि सपोर्ट देती है कैम प्रोफाइल वाले पूरी शाफ्ट को। यहाँ पे आपको यहाँ पे एक अलग से एक शाफ्ट दिख रही होगी जो अंदर बाहर करती है इस पूरी आर्म को, ताकि हमारा जब भी टूल यहाँ पे पुलिंग होती है, टूल इंसर्ट होता है, इस तरीके से ये आर्म से ही होता है। उसके अलावा आपको अंदर प्रोफाइल दिख रही होंगी, यहाँ पे देखिए अलग-अलग टाइप की प्रोफाइल कटी हुई है, जो कि नॉर्मली रोटेशन के टाइम पे कितना ड्वेल टाइम है, कहाँ पे रोटेशन होना है, कितना होना है, कितनी फास्ट से होना है, तो अलग-अलग यही कैम प्रोफाइल वहाँ पे डिसाइड करती है। उसके बाद आप यहाँ पे कैम फॉलोअर बियरिंग देख रहे होंगे, तो कैम फॉलोअर बियरिंग ही इसको कैम में चलती हैं, कैम प्रोफाइल में चल के उसको रोटेट करती हैं। और यहाँ पे कुछ सेंसर की पोजीशन देख रहे होंगे, जो कि प्रोवाइड करने के लिए होता है फीडबैक कि हमारा फिजिकली ATC gearbox किस लोकेशन पे है, ताकि हमारा टूल चेंज प्रोसेस पूरा हो सके। तो नॉर्मली यहाँ पे जो मोटर होती है वो इंडक्शन मोटर होती है, इसीलिए सेंसर्स ज़्यादा की जरूरत पड़ती है। तो यहाँ पे आपने देखा कि किस तरीके का नॉर्मली स्ट्रक्चर होता है किसी भी गियर बॉक्स के अंदर। फिर उसके बाद टॉप कवर होता है। तो दोस्तों टॉप कवर में बेयरिंग के सपोर्टेड रेस होते हैं, ओडी होती हैं यहाँ पे। तो टॉप कवर रखने के बाद ही हम पूरा गियर बॉक्स रोटेट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आपको अगर मैं पूरा हमने डिसमेंटल कर दिया है इसको। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ जो कि कैम, जहाँ पे भी हमारे कैम माउंट होते हैं वो पूरी एक शाफ्ट होती है, जो कि नॉर्मली जो रोटेट होती है वो कैम प्रोफाइल से रोटेट होती है, ताकि हमारे कैम प्रोफाइल में कहीं भी प्लेन आए वो बिल्कुल स्मूथली रोटेट करे। तो यहाँ पे इस कैम प्रोफाइल में यहाँ पे आप देख रहे होंगे कैम जो होते हैं वो लॉक नट से लॉक रहते हैं, ताकि जो कैम फॉलोअर बियरिंग है वो बाहर ना आए। अब मैं आपको बताता हूँ प्रोफाइल के बारे में। तो ऊपर वाली प्रोफाइल आप देख रहे होंगे, इसमें हमारा एक आर्म लगी रहती है जो कि टूल जब अंदर या बाहर करना होता है, नॉर्मली आप देखते होंगे कि टूल अंदर बाहर होता है, क्लैंपिंग डिक्लैम्प होने के बाद या डालने के टाइम पे अंदर बाहर होता है तो वो ऊपर वाली प्रोफाइल से होता है। और जो नीचे वाली प्रोफाइल आप देख रहे होंगे इससे ही टाइमिंग मैच होती है कि कहाँ पे ड्वेल रहना है, कहाँ पे थोड़ी देर रुकेगी ATC और कहाँ पे तेज़ी से चलेगी। तो वो सब जो चीज़ें डिफाइन होती हैं वो नीचे वाले प्रोफाइल से होती हैं। तो दोस्तों हमें ये इंश्योर करना है कि इसको बैठाने के बाद जो कैम रोलर हैं, जो कि कैम फॉलोवर हैं, उस प्रोफाइल पे जो कि इस कैम प्रोफाइल है, नीचे वाली कैम प्रोफाइल पे स्मूथली चलें, वहाँ पे ज़्यादा गैप भी ना हो या वहाँ पे ज़्यादा हार्ड ना हो। इस तरीके से आप देख सकते हैं आराम से रोटेशन करना चाहिए कैम बियरिंग को। तो इसका मतलब कि हमारा जो बियरिंग पे है वो आसानी से बैठ चुका है, वो टेपर नहीं है, आराम से बैठा हुआ है। तो इस तरीके से हम इसको रोटेट भी कर सकते हैं, रोटेट करके देख सकते हैं मैनुअली कि वो आराम से पूरी प्रोफाइल में घूम रहा है या नहीं घूम रहा है। वैसे तो इसके ऊपर बियरिंग आती है, उसके बाद ही ये स्मूथली घूमता है। तो जस्ट हम अभी इधर उधर करके जस्ट देख रहे हैं कि ये प्रॉपरली बैठ गया है या नहीं बैठा हुआ है। ठीक है दोस्तों, तो आ, उसके बाद हम देखेंगे इसको बैठाने के बाद हम क्या करेंगे। अब ये बैठ चुका था तो हमने आर्म को फंसा दिया। आर्म देख रहे होंगे इसके जहाँ पे एक बियरिंग भी आपको दिख रही होगी टेपर रोलर। तो ये आर्म जो होती है यहाँ पे आप देख रहे होंगे ऊपर वाली प्रोफाइल में इसका रोलर बैठता है और दूसरा जो रोलर होता है वो अंदर बाहर जो कि निकलती है शाफ्ट उसमें बैठा रहता है। तो इसका काम ये है कि टूल जब डिक्लैम्प होता है स्पिंडल से तो खींच के बाहर निकालना और जब इंटरचेंज टूल हो जाता है उसके बाद अंदर को डालना। तो ये हमारा काम होता है इस प्रोपेल जो आपने दूसरी शाफ्ट यहाँ पे देख रहे होंगे। तो अब यहाँ पे व्हील के ऊपर जो कैम प्रोफाइल वाला व्हील है उसके ऊपर हमें रखना है वॉर्म शाफ्ट को, सॉरी वॉर्म व्हील को रखेंगे। तो वॉर्म व्हील आपने देखा होगा ये जो येलो कलर का है, उसके बाद यहाँ पे हमने यहाँ पे हमने की की वेस पे की को बैठा लिया है। की को बैठाने के बाद आप देख रहे होंगे इसका आ, हम आराम से इसको पुश करते हुए बैठाएंगे। यहाँ पे ये दोस्तों ध्यान रखना कि इसको बहुत ज़्यादा हैमरिंग नहीं करना है। अगर आप हैमरिंग करेंगे तो वार्म व्हील आपका डैमेज हो सकता है। तो इसमें कोई भी डेंट है या उसको आप क्लियर कर लीजिएगा और हल्का हल्का मैलेट से करके इसको आ, फिट करिएगा। यहाँ पे आ, थोड़ा आप ग्रीजिंग या ऑयल का यूज़ कर सकते हैं ताकि जो वार्म शाफ्ट जो वार्म व्हील है आपका अच्छे से बैठ जाए। अब दोस्तों उसके बाद हमने इसके ऊपर एक बियरिंग बैठा लिया है जो कि एक सपोर्ट बियरिंग है। ऊपर नॉर्मली जब कवर हम ऊपर से रखते हैं तो ये दोनों साइड से, एक साइड तो नीचे की तरफ है जो कि कैम जो हमारा कैम पूरी प्रोफाइल है उसको सपोर्ट दे रहा है, एक ऊपर की तरफ है जो कि ये वाला बियरिंग हम फिट कर रहे हैं वो सपोर्ट दे के रखता है। तो इसको हम आराम से आईडी पे पुश करते हुए डालेंगे, ओडी पे मारेंगे तो डैमेज होने के चांस रहते हैं केज के। तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे यहीं पे हमारी मोटर अटैचमेंट होती है जो कि मोटर अभी लगी हुई नहीं है इसके ऊपर। ये वॉर्म शाफ्ट को घुमाती है, वॉर्म शाफ्ट वॉर्म व्हील को घुमाता है।
और उस तरीके से वॉर्म वॉर्म व्हील फिर कैम प्रोफाइल को घुमाता है और कैम प्रोफाइल कैम चलते चलते अपना कैम प्रोफाइल के अकॉर्डिंगली हमारा गियर बॉक्स पूरा मूवमेंट करता है। तो यहाँ पे हमने देखिए अब टॉप कवर को हम बैठाने वाले हैं क्योंकि पूरी असेंबली हो चुकी है तो हमने यहाँ पे एनाबॉन्ड लगा लिया है या आप कोई भी सीलेंट यूज़ कर सकते हैं जो कि यहाँ पे सीलिंग प्रोवाइड करे, क्योंकि इसके अंदर नॉर्मली ऑयल रहता है। तो अगर आप सीलिंग सही से प्रोवाइड नहीं करेंगे तो ऑयल सीपेज के चांस हैं। किसी किसी गियर बॉक्स में यहाँ पे ओरिंग भी रहती है। अगर आपके पास ओरिंग वाला नहीं है तो यहाँ पे आप एक लेयर दे सकते हैं एडेसिव की या फिर एनाबॉन्ड की। तो उसको आप प्रॉपरली इस तरीके से हल्के हल्के करके बैठा सकते हैं गियर बॉक्स का जो ऊपर का टॉप कवर है। अगर आपका देखिए ये जो बीच में आपको गोला दिख रहा होगा, ये सेंट्रिक कैम है। एक्चुअली सेंट्रिक प्रोफाइल रहती है, एक तरफ से चौड़ी होती है, एक तरफ से पतली होती है। तो अगर आपका कहीं ना कहीं ये सही मैच नहीं है तो आपका जो बियरिंग है वो सही से बैठेगा नहीं और जो टॉप कवर है वो भी सही से माउंट होगा नहीं। तो टॉप कवर हमने इस तरीके से रख लिया है, ये वर्टिकली पूरा बैठ गया है। उसके बाद यहाँ पे जो दो बोल्ट हैं वो वार्म शाफ्ट वाली जो भी हाउसिंग है उसको हमने देखिए टाइट कर लिया है धीरे धीरे। तो ये टाइट करेंगे जब तो ये जो ऊपर का टॉप कवर है उसको भी अपनी तरफ खींच रही है और अच्छे से अपनी जगह पर मैच कर रही है। उसके बाद इसमें टाइट करने के बाद हम देखिए दूसरा जो अंदर बाहर रोटेटिंग वाली आर्म थी उसमें भी एक सपोर्टिंग बेयरिंग है, तो वो हमने डाल लिया है। सपोर्टिंग बेयरिंग में वही आईडी पे हम हल्का हल्का मारते हुए मैलेट की मदद से उसको पूरा बैठा लेंगे बेयरिंग को, और उसके बाद हम यहाँ पे लॉक वॉशर लगाएंगे और लॉक नट लगा देंगे। तो इस तरीके से उसमें जितने भी रिक्वायर्ड लोडिंग रहेगी आप अकॉर्डिंगली रोटेशन उसको आप चेक कर सकते हैं। लोडिंग बहुत ज़्यादा भी ना हो, अगर ज़्यादा होगी तो आर्म टाइट हो जाएगी आपकी, और अगर बहुत ढीली रहेगी तो वहाँ पे प्ले रहेगा। तो आप उसके अकॉर्डिंगली चेक करके प्ले के अकॉर्डिंगली यहाँ पे सेटिंग कर सकते हैं कि कितना आपको यहाँ पे टॉर्क लगाना है या कितना टाइट करना है। तो इस तरीके से दोस्तों इसको पूरा टाइट कर लेंगे। और देखिए यहाँ पे आप चेन सेटिंग भी हम कर सकते हैं। यहाँ पे ये देख सकते हैं कि चेन हमारी घूम रही है नहीं घूम रही है। तो इसका मतलब अगर रोटेशन के टाइम पे सब चीज़ घूम रहा है, इसका मतलब हमारी चेन भी एंगेज है अंदर और आ, सारा चीज़ स्मूथली घूम रहा है नहीं घूम रहा है, इसको हम इंश्योर कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए हम आराम से रोटेट कर रहे हैं, तो आ, ये देखिए आर्म अंदर बाहर भी जा रही है, यहाँ पे बेयरिंग रोटेट कर रहा है इजीली। यहाँ बिल्कुल स्मूथली ये होना चाहिए, बहुत ज़्यादा ताकत लगाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपका कहीं पे भी ये स्टक होता है तो आपको दोबारा से रीवेरिफिकेशन करना पड़ेगा कि कहीं गियर बॉक्स की कहीं प्रोफाइल या हमारे फिटमेंट में कोई एरर तो नहीं है। ये देखिए ये चक, ये जो हम उसके बाद बेयरिंग का देखिए इस तरीके से ये आउटर रेस को पुश करके रखता है। ये हम लॉकनट यहाँ पर टाइट कर रहे हैं। ये जो चार बोल्ट से माउंट करी हुई आपको प्रोफाइल दिख रही है। ये एक सेंट्रिक कैप रहती है, मतलब कि ये चारों तरफ से बराबर नहीं होती है। तो इसकी मदद से आप सेटिंग कर सकते हैं। अगर थोड़ा बहुत गियर बॉक्स आपका जाम हो रहा है तो इसको भी आप सेट कर सकते हैं। इन चार बोल्ट को लूज़ करके थोड़ा थोड़ा आप इधर उधर कैप को एडजस्टमेंट कर सकते हैं। तो दोनों लॉक नट को हमने टाइट कर लेना है और टाइट करने के बाद हमें ये देखिए, एक तो आपको आईडी पे लॉक नट दिखेगा, उसके बाद ओडी पे लगा के इसको फिक्स कर लेना है। देखिए रोटेशन देने पे ये बिल्कुल स्मूथली अंदर बाहर जा रहा है और पूरा रोटेशन भी मैंने चेक किया तो पूरा रोटेशन बिल्कुल स्मूथली हो रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं आप कितनी स्मूथली हम रोटेट कर रहे हैं, तो आराम से पूरा रोटेशन हो रहा है। दोस्तों ये चीज़ इंश्योर करना बहुत ही ज़रूरी है, अदरवाइज मशीन पे जब इसको माउंट करेंगे तो ATC gearbox में प्रॉब्लम आ सकती है और दोबारा से आपको फिर ये खोलना पड़ सकता है। तो ये आप मैनुअली रोटेट करके ज़रूर कंफर्म कर लें। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो देखने के बाद आप समझ गए होंगे कि कैसे आ, हमारे जो गियर बॉक्स में है अलग अलग पार्ट्स का क्या रोल है, आ, कौन ATC gearbox को ड्राइव करता है, किस तरीके से कैम प्रोफाइल होती है, किस तरीके से बेयरिंग उसमें मैकेनिज्म होता है। कोई भी डाउट हो दोस्तों इससे रिलेटेड तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं और आप अपने यहाँ पे जो भी यूज हो रहे हैं ATC gearbox उनका आप इजीली maintenance कर सकते हैं। तो दोस्तों फिर मिलेंगे एक नई टेक्निकल वीडियो के साथ, तब तक के लिए दीजिए इजाजत। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।